और आई अब आपको दिखाते हैं न्यूस टॉप 10 पाकिस्तान से युद्ध नहीं कर सकते क्योंकि उनके पास आइचम बाम है राउल गांदी ने फारुक अब्दुला के बयान का विरोध किया और कहा कि कश्मीर पर तीसरे देश की मध्यस्ता स्पीकार नहीं कोई न कोई रास्ता तो निकालना पड़ेगा जब आप आज चीन से बात करने के लिए ते यार बैटे हुए हैं युद नहीं करना चाहते हैं युद हमारे लिए इसलूशन नहीं है तो पाकिस्तान से भी बात करिये देखिए तो आप मिठा दीजे इस बात को देखिए हालात अब कब तक आप इंतजार करें क्या हजार साल इंतजार करें आप ये कहते हैं ना तीसरी पार्टी ट्रंप ने खुद काया कि I want to settle किश्मीर प्रफ़र हमने थोड़ा का उसे भारत और चीन के बीच डोकलाम में बात मामले में सकते हैं अब्दुरबासित का कारेकाल पूरा हो चुका है और अगले वहीने वो पाकस्तान जा सकते है अमेरिका ने कहा कि भारत और चीन के बीच डोकलाम के सीम अविबात तरुष्की नजर है अमेरिका ने इस Salah दी भारत और चीन बाचीत के जरी इस मसले को सुलज़ाए भारत हमेशा से कहता रहा है कि वो चीन के साथ बात करने को तयार है इस बीट 27 और 28 जुलाई को भारत के राश्टे सुरक्षा तलाकार अज दोवाल ब्रिक्स मीटिंग के दौरान अपने काउंटर पार्ट से मिलेंगे गुजरात के पूल मुक्यमंतरी शंकर सिंग वागेला कॉंगरूस ने कहा कि कॉंगरूस ने उन्हें पार्टी से निकाल दिया आजी वागेला का जरम दिन है वागेला ने कॉंग्रिस की ओर से राजपती चुनाव में क्रॉस वोटिंग कराय जाने के आरोपों को हारिच किया सुप्रीम कोट राम जन्मुहूमी बाबरी मस्जिद विवाद की जल सुनवाई के लिए तयार हो गया सुप्रमान्यम स्वामी के अर्जपर सुप्रीम कोट की बेंच ने कहा कि वो जल दी मामले को सुनवाई के लिए लिस्टिंग करेंगे और इसको लेकर फैसला लिया जाएगा 2010 में इलाबाद हाई कोट के फैसले के बाद दे मामला सुप्रीम कोट में लंबित है इसी साल मार्च में इस मामले पर सुप्रीम कोट ने रोज सुनवाई से इंकार कर दिया था बीजेपी सामसाथ सुब्रमान्यम स्वामी ने कोट में जल्द सुनवाई की अर्जी दी थी यूपी के अलाबाद में कावडियों ने हंगामा किया सडक हाथसे में एक व्यक्ति घायर हो गया उसके साथियों ने अलाबाद अर्वनरसी हाईवे को जाम कर दिया और गामा किया कावडियों ने सौ से जादा गाडियों में तोड फोड की पुलिस चोकी में खड़ी एक गाड़ी को आग लगा दी इस दौरान कावडियों ने रूप पाड़ी की सडक पर खड़े एक ट्रक से आम की पेटियां उतार ली गाजेबाद पुलिस ने इंकाउंटर के बाद एक बदमाश को गिरफतार किया इंकाउंटर गुरुआर रात कविनगर इलाखे में हुआ पुलिस ने चेकिंग के दौरान बाइक सवार दो बदमाशों को रूखने की कोशिश की लेकिन बदमाशों ने रुकने के बजाए पुलिस पर फायरिंग कर की और भागने लगे जवाबी फायरिंग की गई पुलिस की तरफ से तो बाई गर गई और वो जंगल की तरफ भागने लगा एक बदमाश पकड़ा गया जब दूसरा बदमाश भागने में काम्याब रहा महाराश्टर के धुले में एक व्यक्ति की सब के सामने हत्या कर दी गई साथ से आठ हमलावरों ने तलवार से व्यक्ति पर हमला किया पहले लोगों ने व्यक्ति को दुकान से बाहर कीचा और उस पर कई वार किये मौके पर वो ही व्यक्ति की मौत हो गई मृतक का नाम रफीक कुद्दीन है और उस पर कई क्रिमिनल केसस दर्ज है पोलिस के मताबे कापसी जगडे में हत्या की गई सीसी टीवी के आधार पर फोलिस आरूप्यू की तलाश कर रही है महिला विश्वक अप में आस्ट्रेलिया को अरा का टीम इंडिया फाइनल में पहुंच गई मैच में हरम हर्मन प्रीट ने सिर्फ 115 गेंदों पर 171 बनाए हर्मन प्रीट ने अपना अच्छा तक सिर्फ 14 गेंदों में पूरा किया और आखिर तक रीज पर डटी रही 28 साल की हर्मन प्रीट को और पंजराथ की मुगा की देने वाली है और ये स्कोर महिला विश्वक अप में 4 था सबसे बड़ा स्कोर है अब टीम इंडिया वर्ल्ड चैंपियन बनने के लिए इंग्लंड की टीम से फाइनल खिलेगी टर्की और ग्रीस बुकम के तेज जटकों से काप गया बुकम की वज़़से दो लोकुम की जान चले गई इस बुकम के बाद सोनामी की चेता भी जारी की गई बुकम की वज़़से कोई बड़ा नुकसा नहीं हुआ और तीवरता चेदर श्रंबलर साथ लिक्टर स्केल पर मापी गई दुनिया के सबसे गहरे स्विंग पूल में तेराकी का ये विडियो है ये स्विंग पूल इटली के एक होटल में बनाए गया है